और अब खबर पिथोरागड से है जहां पिथोरागड में मुंसियारी तहसील के कई गाउ में सड़क नहीं है जिस वज़े से ग्रामडों ने 2022 के चुनाव बहिश्चकार का फैसला किया ग्रामडों का कहना है कि सड़क नहीं होने से उन्होंने 135 किलोमीटर का तरिक्त सफर तै किया और इसके साथ ही ग्रामडों की नाराज़की सेक्षा व्यवस्था स्वास्तु सुविधाय ना होने को लेकर भी है निदी से 10 साल पहले भी रोड का संक्षन हुआ था जो के हमारा एक किलोमीटर काटने के बाद पानी का भी खराब कर दिया मोवेश्यों को जंगल जाने के लिए रासन लाने के लिए अगर कोई पीडि महला या बुजूर को किसी को बिमार हो जाता है उसको भी हम अस्पताल तक पहुचाने के लिए 3-4 किलोमीटर का हमें डोली में ले जाना पड़ता है उसमें रोड की आपकी डिमांड है और उनका द्वारा वगत कराए गए 2016 से इसमें कारवाई चल रही है और सम्भा होता है यह स्यूकिर्ट भी बताई जा रही है इनके द्वारा तो मैं अभी से बात करता हूं अगर यह स्यूकिर्ट है तो इसमें आगे तुरन कारवाई हो दूसरा जो इनका कहना है कि पैदल रास्ते हैं वह भी बहुत खराब है जिस कारण आने जाने में और विमार व्यक्ति को लाने में दिखत होती है उसको भी हम लोग विकास कंके माध्यम सेश क दवादू आने